हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ये मसालेदार सूखे aloo ki sabji, जिसे आलू कतली भी कहते हैं, और ये बहुत जल्दी से बन जाती है। तो आप इसे पूड़ी पराठे के साथ में भी खा सकते हैं, बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे हम मैंने आयरन की कढ़ाई ली है, उसमें थोड़ा तेल डाल देंगे और एक छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे, थोड़ी सी आधी छोटी चम्मच से भी कम अजवाइन और दो पिंच के करीब हींग डाल देंगे। इसके बाद यहाँ पे मैंने पाँच से छः मीडियम साइज़ के आलू उनको छील के अच्छे से इसकी यहाँ पे गोल गोल इस तरीके से स्लाइस कर लिए हैं और उसे धो लिया था तीन से चार बार और फिर एक छलनी में निकाल के रख दिया। जब उसका पानी थोड़ा सा निकल गया तो हम उस आलूओं को इस तेल में डाल देंगे और इन्हें फ्राई होने तक पका लेंगे। पहले कि आप इन्हें अच्छे से मिक्स कर दीजिए तेल के साथ में। गैस का फ्लेम आप मीडियम कर लीजिए अभी, क्योंकि ये हम आयरन की कढ़ाई में पका रहे हैं तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आने वाला है। क्योंकि जो आलू होते हैं ना वो थोड़े क्रिस्पी हो जाते हैं, जैसे आलू की टिक्की होती है हल्की सी क्रिस्पी, इस तरीके से हो जाते हैं। आप दो हरी मिर्च डाल दीजिए इसमें लंबी लंबी काट के और इसको पकने के लिए रख दीजिए। गैस का फ्लेम मीडियम ही रखिए और पाँच से सात मिनट तक या दस मिनट तक भी आप इन्हें पकने के लिए रख दीजिए, लेकिन बीच-बीच में चेक ज़रूर करते रहिएगा। तो देखिए दस मिनट में ये अच्छे से पक चुके हैं। तो यहाँ पे इनका हल्का सा ब्राउन सा गोल्डन कलर भी आ चुका है और ये अभी पूरी तरीके से तो नहीं पके हैं, एटी परसेंट के करीब पक चुके हैं। तो इसमें डाल देंगे हम मसाले। तो मैंने डाला है धनिया पाउडर एक चम्मच और एक चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, आधी छोटी चम्मच डाल देंगे हल्दी पाउडर और थोड़ा सा बिल्कुल गरम मसाला इसमें, और एक से डेढ़ चम्मच के करीब नमक डाल देंगे और फिर इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। गैस का फ्लेम इस समय आप लो कर लें, क्योंकि इसमें हमने पानी नहीं डाला है, मसाले कहीं जल ना जाए, तो गैस का फ्लेम आप लो रखिएगा और इन मसालों को आलू के साथ अच्छे से मिक्स कर दीजिए। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो आप इन्हें फिर से दोबारा से पाँच मिनट के लिए ढक के पकने दीजिए। तो ये देखिए जो पाँच मिनट के बाद ये आलू जो हैं बहुत अच्छे से पक चुके हैं और इन पे कलर भी बहुत अच्छा आ चुका है, मसाला भी भून चुका है हमारा। तो अब हमें क्या करना है कि हम थोड़ा सा इस पे बारीक कटा हुआ धनिया डाल देंगे और गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। आप इन आलूओं को एक बार ट्राई कीजिए, पूड़ी के साथ में, पराठे के साथ में, ये बहुत टेस्टी लगते हैं। और वैसे भी फेस्टिवल सीज़न आ रहा है तो एक सब्ज़ी आप ये भी तैयार कीजिए, आपको बहुत पसंद आएगी। रेसिपी अगर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.